हेलो डियर कैंडिडेट, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। तो यहाँ पर आपकी दो भर्तियाँ भर्तियाँ क्या है, एक तो आपकी लेखपाल भर्ती है और एक तो आपका पीईटी है। इन दोनों का जो है अभी रिजल्ट के बारे में कैंडिडेट बहुत ज़्यादा इसके लिए वेट कर रहे हैं। लेखपाल की परीक्षा का सबसे ज़्यादा जो है कैंडिडेट वेट कर रहे हैं और लेखपाल का रिजल्ट कब तक आएगा, तो इसके लिए आप पहले से भी काफ़ी वीडियो देख चुके होंगे। और फ्रेंड्स, आपको रियलिटी बता दें लेखपाल परीक्षा के रिजल्ट की, तो इसका रिजल्ट जो है आपको नवंबर के लास्ट वीक में, नवंबर के लास्ट वीक में जो है और दिसंबर के जो है फर्स्ट या सेकंड वीक तक जो है उम्मीद है कि लेखपाल का जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। इसके बाद पीईटी की बात की जाए तो हालांकि पीईटी पर हमने एक वीडियो बनाया था और पीईटी का रिजल्ट भी जो है ये क्लियर है कि इसका जो 2021 वाला रिजल्ट है वो परीक्षा के जो है 64 डे यानी कि जिस दिन आपका एग्जाम हुआ था उसके 64 डे के बाद जो है आपका रिजल्ट आया था। और 2022 की बात की जाए तो कहीं ना कहीं कैंडिडेट की जो संख्या है वो सवा और डेढ़ गुनी संख्या हो गई है, तो रिजल्ट देने में टाइम लगेगा। और सबसे पहले तो लेखपाल के रिजल्ट के ऊपर जो है पूरा प्रोसेस चल रहा है कि लेखपाल का रिजल्ट पहले आएगा और पीटी का रिजल्ट जो है उसके बाद में ही आएगा। तो कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि लेखपाल का जो रिजल्ट है आपको जो है दिसंबर के लगभग जो है 10 दिसंबर तक उम्मीद है कि आ जाएगा, नवंबर के लास्ट वीक या 10 दिसंबर तक रिजल्ट इसका आ जाएगा। और इसके जो है लगभग 15-20 दिन लग जाएंगे, उसके बाद ही पीईटी का रिजल्ट आएगा। तो आप मान के चलिए कि लेखपाल का जो रिजल्ट है वो आपका जो है नवंबर के लास्ट वीक और दिसंबर का फर्स्ट वीक सेकंड वीक तक, और जो पीईटी का रिजल्ट है ये आपका जो है 2022 में ही आएगा, लेकिन दिसंबर के लास्ट वीक तक ये जा सकता है। और क्योंकि इसके पहले भी आप जो है आयोग को रिजल्ट देनी है और आयोग इतना जो है तेज वर्क नहीं करता है कि इतनी जल्दी जल्दी आपको रिजल्ट दे दे। बात करते हैं PET cut off, common cut off पर, तो ये क्या जो है पीटी का कॉमन कट ऑफ लागू होगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से कहना चाहेंगे जो भी पीईटी के कैंडिडेट हैं, जिन लोगों ने भी पीईटी का एग्जाम दिया है या आगे आने वाले टाइम में पीईटी देना चाहते हैं, तो आप सभी लोगों को कॉमन कट ऑफ पर जो है इसके लिए कंटिन्यू आपको जो है जहाँ पर भी आपको बताया जाता है ट्वीट करने के लिए या कोई अदर जो है प्रोसेस से किसी भी प्रकार से जो है गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट की जाती है, तो वहाँ पर आपको भी हिस्सा लेना है। जो भी आंदोलन किया जाता है या मतलब डिजिटल तरीके से किया जाता है या फिर जो है फिजिकल जाके वहाँ पर जो है कैंडिडेट किए करते हैं, अपने आप से वहाँ जाते हैं और उपस्थित होकर आंदोलन करते हैं, या जो है डिजिटल तरीके से स्ट्राइक कर, करके जो है एक आंदोलन किया जाता है। तो जिस प्रकार से भी किया जाए आपको उसमें हिस्सा लेना है ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा भर्तियों में बैठने का मौका मिले। और पीईटी का कॉमन कट ऑफ कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये लागू नहीं करेंगे। यदि कैंडिडेट कंटिन्यू मेहनत करते रहे तो एक दिन ऐसा आएगा कि इनको जो है झुकना पड़ेगा और पीईटी का कॉमन कट ऑफ लागू होगा। जिस प्रकार से यू यूपी टीईटी और CTET, UP TET और CTET का आप देख लीजिए कि इसमें जो है क्या था, कि जो इसकी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी थी तो सर्टिफिकेट की वैलिडिटी जो है पाँच साल, सात साल थी। लेकिन प्रेजेंट टाइम में आप सभी को पता है यूपी टेट और CTET लाइफ टाइम वैलिड किया गया है। तो ये भी बदलाव हुआ है, कहीं ना कहीं इन चीज़ों में बदलाव किया गया है। तो पीटी का जो कॉमन कट ऑफ़ है, इसमें भी बदलाव हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है कि एक बार जो है संविधान सा बन गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें भी बदलाव हो सकता है। तो आप लोगों को मेहनत करनी है इसके लिए, तभी ये बदलाव होगा। यदि आप सभी लोग शांत बैठे रहेंगे तो कुछ भी नहीं होने वाला है, गवर्नमेंट अपने हिसाब से वर्क को करती रहेगी और सब लोग ऐसे ही बैठे रहेंगे। जिन कैंडिडेट का पीटी जो है अच्छे मार्क आ गए हैं और उनको एक दो भर्तियों में बैठने का मौका मिल जाता है, वो कैंडिडेट दूसरे कैंडिडेट का विरोध करते हैं। तो ऐसे सभी कैंडिडेट से हम कहना चाहेंगे कि उनका विरोध ना करें। आपको दो भर्तियों में बैठने का मौका मिल रहा है तो ज़रूरी नहीं है आप उन दो भर्तियों में बैठने के बाद एक अपने पोस्ट को प्राप्त कर लें। आपको भी उन लोगों का सहयोग करना है ताकि आने वाली सभी भर्तियों में ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को बैठने का मौका मिले। तो फ्रेंड्स, ये हो गया आपका लेखपाल रिजल्ट और पीटी के संबंध में महत्वपूर्ण वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.